Hello everyone, welcome to Netbook Academy. आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और जिस चीज़ का हम सबको बेसब्री से इंतज़ार था UPsc ने उसको रिलीज़ कर दिया। जी हाँ, 2021 का सीएसई का नोटिफिकेशन, यहाँ नोटिफिकेशन आ चुका है और आप इसको जाके UPsc की वेबसाइट पे जाके फिल कर सकते हैं। लास्ट डेट जो UPsc ने दी है वो है 24 मार्च, तब तक ये फॉर्म भरे जा सकते हैं। सारी चीज़ें सेम रही हैं और जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है बिल्कुल सेम है। इस बार 712 वैकेंसीज UPsc ने दी हैं और एग्ज़ाम को सेम डेट जो कि 27 जून है उसी दिन को रखा है और सारी चीज़ें सेम हैं। UPsc ने सारी सर्विसेज को भी सेम रखा है जिसमें Ias, IFS, Ips, audit and account services, सारी वही सर्विसेज को रखा है। इसके बाद में हम देखेंगे जो हमारा सेंटर्स ऑफ एग्जामिनेशन है, ये आप जाके नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। नोटिफिकेशन आप UPsc की वेबसाइट से जाके डाउनलोड कर सकते हैं या फिर नीचे दिए हुए हमारे telegram के लिंक से जाके डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद में जो प्लान ऑफ एग्जामिनेशन होगा वो बिल्कुल सेम है। दो एग्ज़ाम्स होंगे आपके, paper 1 and paper 2। Paper 2 qualifying होगा 33 मार्क्स का, सी सैट का। एलिजिबिलिटी सेम रहेगी, एज लिमिट बिल्कुल सेम है, 21 years to 32 years for general categories and ये 1 अगस्त 2021 तक आप 21 वर्ष के होने चाहिए अगर आपको इस परीक्षा में बैठना है। इसके बाद जो UPsc ने फ़ीस रखी है वो बिल्कुल सेम रखी है, 100 rupees for general and OBCs, बाकी females, SCs, STs and benchmark disabilities के लिए उसको UPsc ने फ्री किया है, जो कि हर बार करता है। और आशा करता हूँ आपको कोई डाउट नहीं बचा होगा। अगर डाउट है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और लास्ट डेट UPsc ने फिर से यहाँ पे क्लियर किया हुआ है कि 24 मार्च है, आप इससे पहले ही जाके फॉर्म को सबमिट कर दें आपको, जिससे कि चॉइस का सेंटर मिल जाए। और हमने UPsc के लिए एक सीरीज़ को लॉन्च किया हुआ है जहाँ पे हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को रिपीट करते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को आपके साथ में डिस्कस करते हैं। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और हमारे telegram पे हम इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स को अपलोड करते रहते हैं, आप हमारा telegram लिंक भी चेकआउट कर सकते हैं। Thank you very much.